किसी चीज़ को अगर हम किसी दिवस के तौर पर मनाएं तो उसकी अहमियत अपने आप में ही बढ़ जाती है। जैसे कि योगा दिवस हो गया, जैसे कि पर्यावरण दिवस हो गया। साल में एक ही बार सही, लेकिन हम एक बार के लिए ये ज़रूर याद करते हैं कि योगा कैसे करते हैं। एक बार के लिए हम ये ज़रूर याद करते हैं कि पर्यावरण की अपनी एक अहमियत है और हम चाहे कितने भी मॉडर्न क्यों ना हो जाए, हमें पर्यावरण को बचाए रखना है ताकि हम अपनी धरती को बचाए रख रख सके और खुद को बचाए रख सके, हमारे आने वाले जनरेशन को बचाए रख सके। ठीक उसी तरीके से आज एक बहुत ही खास दिन है जिसके बारे में काफी कम लोगों को पता होगा। तो आज है GLOBAL RECYCLING DAY। तो आज मैं यहाँ पर आई हूँ रांची नगर निगम में रांची के रिसाइकलिंग सिस्टम का जायजा लेने के लिए, पता करने के लिए कि रांची में रिसाइकलिंग सिस्टम किस तरीके से काम करता है। तो आइए जानते हैं।
सर, मेरा पहला सवाल ये है कि रांची में रिसाइकलिंग सिस्टम फ़िलहाल किस तरीके से काम कर रहा है?
देखिए, जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का जो पूरा काम नगर निगम देखता है, तो मूल रूप से जो डीपीआर बने हैं, जो पूरी योजना है, कार्य योजना है, वो एक सर्कुलर इकोनॉमी पे बेस्ड है कि जो भी हाउस होल्ड से या व्यावसायिक क्षेत्रों से जो कचरा निकलता है उसका हम लोग निस्तारण करें।
जी। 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 हम्म।
और उसकी जो बेसिक जो उसमें प्रोसेस होता है कि गीला कचरा सूखा कचरा का अलग-अलग सोर्स एग्रीगेशन हो।
हम्म।
गीला कचरा के लिए हम लोग के यहाँ गेल इंडिया के द्वारा जो प्लांट बन रही है उसमें गीला कचरा का प्रोसेसिंग करके उससे सीएनजी गैस और कंपोस्ट का निर्माण बहुत जल्द प्रारंभ होगा।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद जो सूखा कचरा होता है वो सूखा कचरा से बेसिकली उसमें जो रिसाइकलिंग मटेरियल्स है, प्लास्टिक हुए, मेटालिक मटेरियल, टीन्स वगैरह हुए, काफ़ी ई वेस्ट आते हैं, तो इस टाइप के चीज़ों को, ग्लासेस हुए, ये ये सारे चीज़ों को फिर रिसाइकलर्स के साथ कैसे टैग करें, तो इसके लिए मटेरियल रिकवरी फैसिलिटी जो कि हम लोग ट्रांसफ़र स्टेशंस में बनाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
निगम ने ये पहल किया है कि एमआरएफ के लिए एक एजेंसी हम लोग सिलेक्ट करके उसके माध्यम से सारे रिसाइकलर से इसको लिंक करेंगे। तो ये व्यवस्था भी प्रक्रिया में है और इसको हम लोग बहाल कर सकेंगे। प्रेजेंटली अगर डायरेक्टली निगम के द्वारा बोले तो समय समय पे जो हम लोग वेस्ट कम से कम यूज़ हो या थ्री आर पे जो हम लोग काम कर रहे हैं, तो उसके तहत कई एक स्कूल प्रतिष्ठानों के बाहर हम लोग जो ई वेस्ट के कई एक फॉरवर्ड लिंकेज प्राप्त हुए थे, तो उनके द्वारा हम लोगों की टैगिंग की गई है।
हम्म।
तो क्या होता है, स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, मोबाइल हो, पेन ड्राइव हो या इस टाइप के और जो ई वेस्ट वो जनरेट होते हैं, तो वो सीधे उनको सेल करते हैं। तो वो वो व्यवस्था बहाल की गई है, लेकिन जो निगम के द्वारा होगा, जब एमआरएफ एजेंसी बहाल होगी तो वो सीधे तौर पे इस कार्य को करेगी।
सर, पब्लिक को, रांची की पब्लिक को रिसाइकलिंग सिस्टम को मद्देनज़र रखते हुए किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
देखिए, रिसाइकलिंग के लिए इम्पॉर्टेंट है कि सोर्स सेग्रीगेशन करें। जैसे घर पे बहुत सारी चीज़ें हैं, कई घर में ऑलरेडी ये प्रैक्टिस होते हैं, न्यूज़पेपर को लोग अलग रखते हैं, ग्लास बोटल्स को लोग अलग रखते हैं, ई वेस्ट को अलग रखते हैं, बैटरीज जो एक हजार्डस वेस्ट है उसको अलग रखते हैं। तो अगर जिन घरों में भी ये प्रैक्टिस है और आने वाले जनरेशन्स को, इसलिए हम लोगों ने स्कूल्स को ज़्यादा टारगेट किया है कि स्टूडेंट्स को उनके करिकुलर में और स्कूल मैनेजमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करके ये सारी जानकारी दें। तो अगर वो सोर्स सेग्रीगेशन इन वेस्ट का करते हैं तो डेफिनेटली जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स में भी रांची में कई एक कबाड़ी वाला काम कर रहे हैं। जैसे रांची में ही हम लोगों ने जो लास्ट टाइम स्वच्छता ही सेवा में कबाड़ी वाला डॉट कॉम करके एक जो इंटरप्रेनर है, उनको हम लोगों ने अपना फ्लैग बेयरर कैप्टन भी टीम का बनाया था। उद्देश्य ये था कि ऑलरेडी इस काम को वो अपने एज ए इंटरप्रेनर वो कर रहे हैं, तो और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनकरेज हो। और एक अच्छी संभावना है क्योंकि शहर में काफ़ी क्वांटिटी में वेस्ट का जनरेशन होता है और वेस्ट टू वेल्थ का कॉन्सेप्ट है, पूरा म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट का कॉन्सेप्ट है, तो वो किसी के लिए अगर वो कचरा है तो वो किसी के लिए वेल्थ का भी काम करता है और ये मुमकिन होता है अगर हम लोग सोर्स सेग्रीगेशन पे ध्यान दें।
सर, इस वक्त आपको क्या लगता है कि रिसाइकलिंग की ज़रूरत रांची के वेस्ट मैनेजमेंट को कितनी है? मतलब कितनी जल्द से जल्द ये हो जाना चाहिए?
देखिए, अभी चूँकि चुनाव की भी घोषणा हुई है और ये प्रक्रिया में थी, तो चुनाव के संपन्न होने के बाद जब हमारी एमआरएफ एजेंसीज़ हमारे यहाँ टोटल 12 एमटीएस है, जिसमें से 8 एमटीएस में उनको ये फैसिलिटी क्रिएट करनी है। तो जब ये फैसिलिटी क्रिएट हो जाती है तो जितने भी रिसाइकलिंग ड्राई वेस्ट से निकलेंगे उसका फॉरवर्ड लिंकेज हो सकेगा। तो मान के चलिए अगर रांची शहर की बात करें तो आने वाले छः महीने बाद हम लोग इसके रिजल्ट्स देख पाएंगे।